तो नमस्कार प्रिविद्यार्थिगन आज के वीडियो में एक बार फिर से आप सभी विद्यार्थियों का बहुत-बहुत स्वागत है तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं हिंदी संधी के बारे में तो अगर आप संधी नहीं पढ़े हैं तो आप लोगों के से समझ जाएंगे हमारा विश्वास है तो चलिए देख लेते हैं कि क्या पढ़ना है आज हमको कि आज संधि पढ़ना है तो चलिए देखते हैं संधि संधि क्या पढ़ रहा है संधि संधी दो सब्दों से मिलकर बना है संधी किस से बना है? संधी से संधी बना है संधी का मतलब हो जाएगा पूर्टया धी का मतलब मिलना क्या हुआ? मिलना ठीक है? संधी का मतलब पूर्टया धी का मतलब मिलना या समीब आना और संधी से बन गया संधी और संधी का मतलब क्या हो जाएगा? संधी का साब्दिक अर्थ हो जाएगा संधी का अर्थ हो जाएगा मेल मेल या मिलना ठीक है मेल या मिलना संदी का मतलब मेल या मिलना तो संद में जब दो वार्ड मिलते हैं वार्ड तो जैसे दो सब्द जब नजदीक आते हैं तो उनमें वार्डों का मिल होता है सब्दों का मिल नहीं होता है जब सब्द जो दो जो सब्द होते हैं नजदीक लाए जाते हैं तो मिलते हैं मिलने पर उसमें वांड जो रहते हैं पास पास के जो ऊड़्ो ते समीप जो सभसे उन्डि होते हैं वही मिल जाते उसी का मेल होता है तो जो जो विकार उत्पन होता है जो परिवर्तन होता हैं जो qweare changing आती है तो उसी कहाते है संधि ठीक है तो अगर परिभासा लिखना चाहें तो परिभासा लिख सकते हैं दो समीपुवर्ति वाडो के मेल से उत्पन विकार को संदी कहते हैं दो समीपुवर्ति समीपुवर्ति वाडो के दो समीपुवर्ति वाडो के मेल से मेल से उत्पन विकार को उत्पन विकार को क्या कहते है संद कहते है संद कहते है संद किसे कहते है दो समीप वर्ती वाणों के मेल से उत्पन विकार को संद कहते है तो दो समीप वर्ती वाणों कैसे मिलते है तो और विकार क्या होता है बिकार का मतलब हो जाता है changing जब दो वांड मिलेंगे तो उसमें परिवर्तन होगा उसी को कहते हैं संधी ठीक है मतलब दो मिलेंगे वांड एक नया वांड बन जायेगा उससे changing होगी तो कुछ नया बनेगा उससे तो यही होता है संधी कि J Say जैसे जैसे भी यहां पर जैसे में MRS , MRS 1 तो यहां पर क्या है प्रति में томन ए की मात्रह क्या है इकी मात्रह Полस कि यह यहां पर को प्रति धन एक तो यहाँ पर E और A से A बना क्या बन गया? A ऐसे होगा तो हो जाएगा प्रत्येक बन गया प्रत्येक अगर इसको तोड़ कर देखना हो तो तोड़ कर भी देख सकते हैं देखा जा सकता है तो चलिए तोड़ कर देख लेते हैं प्रति प्लस 1 को तोड़कर देखते हैं प्रति प्लस 1 तो यहां पर क्या है और अधातर प्लस ही की मत्त्रह है और यहां पर एह है ठीक है यहां पर ए है तो इसमें संद्री में होता है ए का यह हो जाता है और ए का यह हो गया तब यहां बचा क्या आधाता ही बचा है ना आधाता बचा है तो चलिए यहां प्रहम लिख रहे हैं फिर आधाता यहां बचा आधाता लिखे फिर यह जो है यह लिख दिये और यह में जब यह जोड़ेंगे तो ए की मात्रा हो ठीक है अभी तो नियम शुरू कर रहे हैं ये तो उदाहरन देख रहे थे मतलब संदिक क्या होता है कैसे होता है तो अब देखते हैं यहां से नियम आपका सुरू हो जाएगा तो पहले संधिके भेद देख लेते हैं, संधिके तीन भेद होते हैं, मुक्रूप से तीन भेद, ठीक है, संधिके कितने प्रकार हैं, तीन, तो देख लेते हैं, संधिके भेद, देख लेते हैं, संधिके भेद, संधि के भेद यानि संधि को कितने मतलब कितनी संधियां है तो संधि तीन है कौन-कौन है एक तो है स्वर संधि एक है ब्यंजन संधि एक है ब्यंजन संधि और एक है बिशर्ग संधि कौन-कौन स्वर संधि ब्यंजन संधि और बिशर्ग संधि ठीक है दिख रहा है कि नहीं कम दिख रहा है इसमें तो थोड़ा सा मारक कर चलिए संधि तीन है स्वर ब्यंजन बिशर्ग तो स्वर संधि किसे कहते हैं सबसे पहल तो स्वार्षंदी कहेंगे, जब संधितों कहते हैं दो वाड़ों के मेल से उतपन विकार को संधि कहा जाता है तो स्वार्षंदी किसे कहते हैं? स्वर संधी कहेंगे दो स्वरों के मेल से जब विकार उत्पन होगा स्वर संधी किसे कहते हैं जब दो स्वर मिलेंगे जो परिवर्तन होगा स्वर संधी है ठीक है स्वर संधी किसे कहेंगे दो स्वरों के मेल से स्वर प्लस स्वर स्वर प्लस स्वर जब मिलेंगे तो कौन सी संधी होगी स्वर संधी होगी क्या होगी स्वर संधी स्वर प्लस स्वर जब मिलेंगे स्वर से स्वर जब मिलेंगे तो जो परिवर्तन होगा उसे कहेंगे स्वर संधी ठीक है, तो सार्टकट में हम लिख दिया हैं, आप लोग समझ लीजिए, अब स्वर्संदि के कितने भेद होते हैं, तो संदि के तो तीन भेद हो गया, अब स्वर्संदि के भी भेद होते हैं, स्वर्संदि के पांच भेद होते हैं, कितने पांच भेद, तो लिख लेते हैं पांचो को, पहला हो गया, दिर्ग स्वर्शन्दी, दूसरा हो गया, गूंड स्वर्शन्दी, तीसरा हो गया, ब्रिधी स्वर्शन्दी, तीसरा ब्रिधी हो गया, चौथा याण स्वर्शन्दी हो गया, याण हो गया, पांचो मा हो गया, अयादी, अयादी स्वर्शन्दी, ठीक है पहला स्वरसंदी में पहला है दिर्ग स्वरसंदी दूसरा गुण स्वरसंदी तीसरा ब्रिदी स्वरसंदी चवथा यंड स्वरसंदी पाचवां अयाद स्वरसंदी ठीक है यह हो गया हमारा अब हम लोग पढ़ेंगे इसमें जो दिर्ग संदी है पहले स्वरसंदी म दिर्ग संध को सुरू करते हैं तो चलिए देखते हैं अब आप लोग ध्यान से देखेंगे तभी समझ पाएंगे और बहुत आसान है कोई दिक्कत नहीं है आप बहुत आसानी से समझेंगे सिर्फ आपको ध्यान देना है ठीक है तो चलिए पहला अब देखते हैं क्या कि शंदि में पहला देखते हैं सुर संदी में पहला क्या है ढेरिख शंदि चक्ष। के देरुग स्वर है कि संधि ठीक कि bei शंदी में पहला क्या है देओ अभी दे त दीर्ग में इसका नियम देख लीजे कैसे हिसमें होता है तो इसमें उता है कि जैसे दो तो सब्द आएंगे पहले तो सब्द देख लिजी पहले समझने के लिए समय निम्हासान हो जायगा जैसे जैसे यहां पर विद्ध्या प्लस आले विद्ध्या प्लस आले तो जो दो समीप और्ती वाइड मिलते हैं तो समीप कहों से होंगए आपर दिख कम दिख रहा है न चलिए तो रिमार कर विश कम सही है अज चलिए देखिए बिद्या यहां समीप औरती क्या है दोनों नजधिक यही हैं यहां पर द्या यहां ठीक है द्या यानि आ की मात्रा है यहां पर प्लस यहां पर क्या है यहां भी आ है ठीक है यही मिलेंगे आ प्लस आ मिलकर के आ बनेंगे तो हो जाएगा क्या बिद्ध्याले हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा बिद्ध्याले ठीक तो कैसे हो जाएगा यहाँ पर अब देखते हैं यही हम दिर्ग स्वर संदी में होता है दो समान वर्ड मिलते हैं जैसे दो समान स्वर मिलेंगे दिर्गमें और कौन कौन से ऐ, इ, उ, ये ही मिलते हैं जैसे ऐ या आ के बाद जैसे ए जा आ הזה इसकी बत हम कर रहे हैं ऐ या ऑ के बाद twins ए या आ क्या आये आये तो दोनों मिलकर के मिल करके हो जाएंगे आ हो जाएंगे दोनों मिल करके समझ में आया कि नहीं आया यहाँ पर आ ही दोनों है लेकिन अभी हो सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अ हो चाहे आ हो होगा यही ठीक है अ या आ के बाद अ या आ आये तो मिलने के बाद दोनों A बन जाएंगे इसको ध्यान रखना जैसे जैसे देख लिजी उदाहरन पुस्तक प्लस आ लए तो देखिए A या A के बाद यहां क्या है कमे A है क्या है कमे कौन सी मात्रा A है ठीक है A या A के बाद प्लस क्या आया A या A, दोनों में कोई भी आ सकता है A रहे चाहे आ रहे तो क्या है, A है चली, A ही है तो मिलने के बाद दोनों मिलेंगे जब बन जाएगा A, क्या बन जाएगा तो यानी A की मात्रा लग जाएगी अब यहां पर जोडने पर तो क्या हो जाएगा पुस्तक था तो आ हो गया क्या हो गया स्वरसंदी में ए हो गया अगर अ नहीं है तो ई हो सकता है दिर्ग स्वरसंदी में चाहे अ या आ आता है चाहे छोटी इ बड़ी में कोई भी आ सकती है चाहे उ में से रहे छोटा हूँ या बड़ा हूँ ठीक तो मान लिजी ए हो गया एक नियम इ में भी यही चीज होता है छोटी इ या बड़ी इ के बाद छोटी इ या बड़ी इ के बाद प्लस छोटी इ या बड़ी इ आए तो दोनों मिल करके बन जाएंगे बड़ी E क्या बन जाएंगे बड़ी E बन जाएंगे ठीक है क्या बड़ी E बन जाएंगे उदारण देख लेते हैं जैसे रभी प्लस इंद्र रभी प्लस इंद्र तो यहाँ पर क्या है रभी यानि वह में छोटी E है तो यहाँ पर देखे चोटी E या बड़ी E के बाद तो यहाँ क्या है चोटी E या बड़ी E कोई भी हो सकता है प्लस चोटी E यहाँ पर आई है चोटी E या बड़ी E कुछ भी हो सकती है यहाँ तो चोटी E है तो दोनों मिल करके बनते हैं क्या बड़ी E क्या बनेंगे बड़ी ए तो हो जाएगा क्या बड़ी ए की मातरा लगा देंगे तब जोडने पर क्या हो जाएगा रविथा तो रवी कर देंगे बड़ी ए रवींद्र समझ गया होंगे आप अब अगर उ आता है तो उ में भी यही नियम अप्लाई होगा, अगर उ आये, तो उ में भी यही रहेगा, तो उ आला भी देख लेते हैं, और आप ज्यादा से ज्यादा उदाहरण करेंगे, तभी सही रहेगा, तभी समझ पाएंगे, जैसे समझ तो जाएंगे, उदाहरण नहीं करेंगे, तो फिर भूल जाए ठीक अगर उ है छोटा उ या बड़ा उ के बाद छोटा उ या बड़ा उ आता है तो दोनों मिलकर के बड़ा उ बन जाता है ठीक है न यह हम लोग दिर्ग संधी पढ़ रहे हैं दिर्ग में दो ही तीन नियम थे और दिर्ग में एक अगर संस्कृत संस्कृत का अगर व्याकरण में संस्कृत संधी पढ़ रहे हैं तो उसमें एक री भी आती है तो लेकिन हम लोग हिंदी में पढ़ रहे हैं री में भी यही नियम होता है छोटी री या बड़ी री के बाद छोटी री या बड़ी री आये तो बड़ी जैसे इसमें देख रह क्या वदू प्लस उत्सव यहां देखिए अंतिम में क्या है यहां पर देखिए और यहां पर देखिए धर में छोटा उ है तो यहां देखिए छोटा उ हो चाहे बड़ा उ हो प्लस यहां भी छोटा उ हो चाहे बड़ा उ हो यानि छोटा उ है या बड़ा उ रहा हो तो अतब चोटा उथा तो बड़ा उबन गया क्या हो गया और तीनों नियम जो इस में थे एक एक उदारन हम देखे और ज्यादा से ज्यादा उदारन आप अपने बुक से करिए कोई भी प्रेक्टिस से ठोओ वहां से करिए तभी बढ़ियां से क्लियर होगा तो ज्यादा उदारन कराने लगेंगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा ठीक है तो ज्यादा उदारन नहीं देखेंगे हम एक दो उदारन देखते चलेंगे सिर्फ नियम समझ रहे हैं तो ज्यादा उदारन देखेंगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा ठीक है तो अगला देखते हैं यह हो गया हमारा दिर्ग दिर्ग संधी हो गया तो अगर ऐसा कुछ रहेगा एकजाम में तो आप बताएंगे दिर्ग संधी है यह नियम अगर उसमें काम कर रहा है तो अब दूसरा है आपका गुण संधी स्वरसंधी में दूसरा क्या है गुण स्वरसंधी गुण स्वरसंधी लिखो चाहे गुण संधी लिखो मतलब एक ही है कहीं गुण संधी दिया होगा कहीं गुण स्वरसंधी तो गुण संधी गुण सुर्शंधी ही होती है तो इसमें Confuse नहीं होना है तो चली देखते हैं इसमें होता है क्या इसमें होता है निय में है या आ के बाद क्या आ सकता है ई अगर आए तो ई का हो जाएगा A या A के बाद अगर E आए तो हो जाएगा A क्या हो जाएगा? A हो जाएगा यानि A वाली मत्रा ठीक है? A वाली मत्रा हो जाएगी अगर A या A के बाद A हो चाहे A हो इसके बाद अगर आता है U आए अगर कोई भी हो सकता है चोटा है बड़ा तो ओ हो जाएगा आपका यहाँ पर यानि मात्रा काउंसी ओ की मात्रा यही होती है न यही हो जाएगा यह हो जाएगा उदाहरन द्वारा समझते हैं तो एक और इसमेनियम है अ या आ के बाद अ या आ के बाद अगर री आए री कोई भी हो सकती है चोटी भी हो सकती बड़ी भी हो सकती है तो और या आके बाद अगर री आता है तो यहां पर हो जाएगा अर बन जाएगा आपका ठीक है अर चलिए अब उदारान तीनों का हम लोग देख लेते हैं बारी-बारी से जहीं से देखिए इसका देखते हैं पहले का देव प्लस इंद्र देव प्लस इंद्र देखिए यहां क्या है व में अ है की नहीं है A या A कोई भी आ सकता है कुछ भी आ सकता है यहां देख लिजी उपर A या A हो सकता है कुछ भी हो सकता है A रहे चाया रहे मतलब एक ही है तो क्या होगा यहां पर A है A में A है ठीक है प्लस E या A क्या आये E आया है यहां पर तो दोनों मिलकर क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा क्या हो जाएगा ए हो जाएगा क्या हो जाएगा ए यानि क्यों से मात्रा ए वाली मात्रा ठीक है तो चली ए वाली मात्रा लगा देते हैं देवथा न तो ए य वाली मात्रा लगाएंगे यह वाली मात्रा यहां पर देवे हो गया, देवेंद्र, ठीक है देवेंद्र, यहां पर आप चाहे उपर बिंदी लगाएं, चाहे आधा न लिखें, दोनों का मतलब एक होता है, इसमें भी कनफ्यूज नहीं होना है, तो आप चाहे यहां अनुशार लगाएं, चाहे आधा ने लगाएं दोनों एक ही है ठीक है एक है तसने सिसका स्भी गलत नहीं है दोनों से है कि अब दूसरा अुदारण देखते हैं अगर अ मैं या आखे बाद वॉता है तब क्या पर यहां रोग दहा Aires पर र यानि अ अ या आ के बाद क्या आया है उ आया है क्या आ गया उ आ गया चाहे छोटा हो चाहे बड़ा उससे मतलब नहीं है ठीक है तो मिलकर दोनों हो जाएंगे ओ क्या हो जाएगा ओ क्या हो जाएगा ओ हो जाएगा यानि कौन सी मात्रा ओ की मात्रा यही है तो चली यही मातर हम लगा देते हैं पर यो की मातर लगा देंगे यहां फरो हो गया है रोंपकार हो गया अगला देख लेते हैं उड वहांन रेक इसका और है इसी तरह से सभी आप हल करेंगे इसको तो अगला उदार देख लेते हैं इसका जैसे महां प्लस रिसी महां प्लस रिसी तो यहां क्या है और या आ के बाद हा आ आ गया है इस बार तो कोई मतलब नहीं उससे चाहिए जो भी आए चलेगा अगे बाद रि आ है क्या आ गया डिया गया तो क्या हो जाएगा अर हो जाएगा अर हो जाएगा तो चलीजोड़ देते हैं महां प्लस रिसी तो इसको हम दिखा दे रहे हैं कैसे होगा चलो महर यही चीज ए भी है क्योंकि आधार लिखने का तरीका सिर्फ यही है इसलिए आधार यहां पर लिखा जाता है उरणतूर कहते है या रेख कहते हैं तो ऐसे लिखा वही लेकिन लिखने का तरीका है इसलिए ऐसे लिखा गया मेंएं sound Around I am andare right now महर में से इसलेंगे अmekा निकाल कि तो जाएगा यहां पर प्लस बन गया यहां पर ठीक है अर है इसमें महर ठीक है तो आप इसका भी प्रेक्टिस करेंगे ज्यादा से ज्यादा से जद्धा प्रेक्टिस करना है आपको ठीक है तो चलिए और देख लेते हैं इसके आगे संधी हो गया गुरू कंते हैं अषयू संधी हो गया है इसके बात ब्रिदी संधी को देखते हैं तीसरा है आपका ब्रिदी ब्रिद्धि श्वरसंधि में क्या होगा देखी इसमें होगा अ या आ के बाद ए या आय आय तो दोनों के अस्थान पर आय हो जाएगा ध्यान रखना है अगर अ या आ के बाद क्या आता है वो आय चाहे अव आय लेकिन दोनों मिलकर अव ही बन जाएंगे ठीक है इसको ध्यान रखना है तो चलिए उदारन देख लेते हैं जैसे उदारन देख लेते हैं एक वाला उदारन पहले कर देखते हैं एक प्लस एक तो क्या है एक यहाँ पर आ रहा है आ रहा है कि नहीं आ या आ आएगा कोई आएगा प्लस ए तो ए या आ कोई भी हो सकता है तो मिलकर जब बनेगा तो ए ही बनेगा ठीक है तो क्या बनेगा ए बन जाएगा तो चलिए बन गया तो ए करते हैं एक था तो ए की मातरा लगाएंगे इस पर कई हो गया एक कई एक ठीक है दूसरा उदारन इसी का देखते हैं मत प्लस एक मत प्लस एक मत प्लस एक ता कर देते हैं तो क्या हो जाएगा यहां तरमे अ है प्लस ए है तो क्या हो जाएगा ए हो जाएगा क्या हो जाएगा इसको समझेंगे और अगला इसका उधारण देख लेते हैं एक जो बचा है इसका उधारण चलो इसका उधारण देख लेते हैं एक और प्लस ओज यहां क्या है अ है फ्लस यहां ओ है तो ओ आए चाहे अओ आए दोनों मिलकर अओ ही बनेंगे ध्यान रखना है आपको तो क्या हो जाएगा परमाओज परमाओज हो गया ठीक तो यह हो गया आपका इसके आगे चलते हैं बिरिधिसंदी हो गई आपकी उदारण आप करेंगे ज्यादा से ज्यादा आगे चलते हैं इसके आगे बस दो ही उदारण हम देख रहे हैं इससे ज्यादा उदारण आप अपने बुक से करना है आपको ठीकें चलो सको मिट आते हैं कि बिद संधी हो गई अब चवथा देखते हैं संधी चवथा देखते हैं एंड संधी यानि यानद स्वर संधी लिख सकते हैं इसमें क्या होता है देखिए इसमें होता है इ इ-उ-री इसके बाद इ-उ-री के बाद के बाद क्या आता है भिनस्वर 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 यानि अलगस्वर क्या अलगस्वर लिख सकते हैं अलगस्वर अलगस्वर का मतलब क्या होगा कहने का मतलब इ के बाद इ नहीं होगा अलगस्वर मानेंगे उ के बाद उ नहीं रहेगा अलगस्वर तो थोड़ा सा दिख नहीं रहा है यहाँ पर रुकिए थोड़ा सा देख रहते हैं चलिए जो दिख रहा है इतना ही इसी से काम से लाते हैं ठीक है भीन सुर्माने अलग सुर्थ तो देखिए उदारन देख लेते हैं तो हाँ ए के बाद अगर भीन सुर्ह तो ए का हो जाएगा यह उ के बाद भीन सुर्ह तो उ का हो जाएगा यह री के बाद अगर भीन सुर्ह तो री का रह हो जाएगा यानि आधार रहेंगे सब यह रह आधार रहेंगे ठीक है दिख कम रहा है, साप दिखाई नहीं दे रहा है, चलिए जो दिख रहा है, इसी से चलाते हैं कम, चलो, देखते हैं, इ के बाद अगर भी न सुराता है, तो यह हो जाएगा, जैसे देख लेते हैं, जैसे देखिए, अति, अति प्लस अंत, तो देखिए यहां पर क्या है, ता में इ है, इ प्लस अंत में, यानि अ यहां पर आ गया, इ के बाद इ नहीं आया, अलग सुरा गया, तो इ का हो जाएगा, यह हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये हो जाएगा ठीक है तो चलिए देखते हैं कैसे ये हो गया जब ये हो जाएगा तो बन जाएगा अत्यांत अत्यांत हो जाएगा कैसे हो जाएगा दिखा रहे हैं आपको हम तोड़ करके क्या है यहाँ पर अति प्लस अंत है न तो इसको हम तोड़ करके आपको दिखाएंगे तब समझेंगे आप चलिए यहाँ पर ए है यहाँ पर प्लस त है यानी आधा तकर दे रहे हैं ई ये लग कर दे रहे हैं ए की मात्रा है जो त प्लस ई है इसमें तबती बनी है ठीक है यहाँ पर फिर A है आपका क्या है? A है फिर आधा ना यानि अंस्वार करके T चलो इसको भी तोड़ देते हैं तभी समझेंगे प्लस T, प्लस A है यहाँ पर भी ठीक है? तो क्या हो जाता है? E का यह हो जाएगा तो E के जगह पर यह रख दीजिए इसको आप जोड़ दीजिए जो नीचे लिखे हैं इसको आप जोड़ देंगे तो अत्यन्त बन जाएगा जोड़ कर आप देख लिजिए ठीक है? चली हम जोड़ कर देख लेते हैं A यहाँ पर है A यहाँ पर आधा ता है फिर यह आधा यह है अभी तक लेकिन A जब लाएंगे इसमें तो पूरा यह बन जाएगा ठीक है? यहाँ पर ता है आधा ता है और A इसमें जोड़ेंगे तो पूरा ता बन जाएगा अत्यन्त बन गया कि नहीं बन गया? तो A हो गया आपका अगर उ आए तब पर भी है यही नियम चलेगा उ के जगह पर व रख देंगे तब इ का यह, उ का व होगा यहाँ पर हम ध्यान नहीं देए व का व होगा ठीक है? उ के जगह पर व रखना है आपको तो उदाहरण इसी तरह से उसका भी रहेगा यहाँ ए के जगह पर हम यह रखे हैं तो आप अगर उ आए यहाँ पर तो उ के जगह पर व रख देंगे आप फिर व ऐसे जोड़ देंगे आजाएगा अगर री आया है यहाँ पर तो री के जगह पर रह रख देंगे आधा रह फिर ऐसे ही जोड़ देंगे हो जाएगा यह भी ठीक है नियम यही चलेगा इसमें तो इसको मीटाते हैं अब अन्तिम देख लेते हैं अयादिश्वरसंदी अयादिश्वरसंदी को देख लेते हैं थोड़ा सा शार्ट कट चलना पड़ रहा है क्योंकि थोड़ा साप नहीं बन रहा है वीडियो में थोड़ा साप नहीं आपा रहा है इसी से थोड़ा जल्दी से खतम करना पड़ रहा है हमको ठीक है अयादी स्वरसंदी देखते हैं पांचमा है स्वरसंदी में अयादी अयादी स्वर स्वरसंदी ठीक है अयादी स्वरसंदी इसमें नियम होता है इसमें ए अए ओ ओ इसके बाद क्या आता है प्लस क्या आ जाता है इनके बाद आ जाता है भीनस्वर भीनस्वर यानि अलग स्वर भीनस्वर यानि अलग स्वर तो ए का अव यही हो जाएगा ठीक है एक उदारन इसमें हम कर लेते हैं और सभी उसी तरह से होंगे जैसे देख लेते हैं जैसे देखिए नयन देख लेते हैं एक हम दारन कहां पर यहां दिख रहा है चलो दिख रहा है नयन चलो देखो ने प्लस अन तो ने यानी ए है ए के बाद क्या आ गया या भिनस्वर आ गया क्या गया भिनस्वर तो ए का I हो जाएगा जब ए का I होता है तो ने का नए हो जाएगा नए प्लस अन जोड देंगे तो क्या हो जाएगा इसमें अन जोडेंगे क्या हो जाएगा नए यह में अकर दिये पूराया हो गया नएन हो गया क्या हो गया नएन हो गया ठीके और उद्वारन इसका एक आग देख लेते हैं जैसे गए प्लस अक डिख रहा है न? चलो डिख रहा है जब अय का आय होता है तो गए का गाय नहीं होगा होगा अय का आय तो गए का गाय गाय प्लस अक यहां पर है चलो गाय अधाय यह भी हल लगा है चिन्ह नीचे अ मिलेगा तो पूराय हो जाएगा और का गायक ठीक है गर इसको तोड़ कर भी देखना चाहें तब तोड़ कर भी देख सकते हैं हम तोड़ कर आपको दिखा देते हैं चलो गए है तोड़ते हैं ग प्लस अ है तो अ हम यहां पर रख देते हैं आ यह चलो आए रख कर कि जोड़ दो उत्तर आ जाएगा यहां पर है ग है यानि आधा गर है प्लस आ है यानि आए आए है यहाँ पर प्लस अ है यहाँ पर प्लस कर है यहाँ पर प्लस अ है यहाँ पर चलो इसको जोड़ देते हैं आधा गर है यहाँ पर आ गर के नीचे हल चिन है तो आ जब जोड़ेंगे तो हो जाएगा गा हो गया प्लस यह है यह में हल चिन है यानि आधा है अभी तो अ जब इसमें जुड़ेगा तो पूरा यह हो गया और कम यह जुड़ेगा तो कभी पूरा हो गया बन गया गायक इसी तरह से सभी नियम इसका रहेगा ए अए ओ ओ का अगर ए आता है पहले तो अए हो जाएगा अए आता है तो आए हो जाएगा जैसे हाँ गायक हुआ है ओ है तो अव हो जाएगा अव रख देंगे इसकी जगह पर जहाँ पर हम आए रखेंगे वहाँ पर आव रखेंगे अगर अव आ रहा है तो आउ रखेंगे जहां पर आए रखा गया वहां पर आउ रखेंगे ठीक है तो ए वीडियो हुगा पूरा स्वरसंदी का अगर ए वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हम मिलते हैं आप सभी से फिर किसी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार